हेलो एस्ट्वेंट, मैसल फैनके सिंग और यू आर वाचिंग NKS Academy कूलम्स लौ के लेक्चर 1, लेक्चर 2 और लेक्चर 3 के बाद आज हम लो लेके आया हैं लेक्चर 4 लेक्चर 3 में हमने कूलम्स लौ पे बेस्ट कुछ नुमेरिकल्स किया था जो लो और मॉडरेट लेवल तक का था जो लोग नुमेरिकल्स कूलम्स लौ के नहीं देखे हैं किरपिया आई बटन पे जा करके लेक्चर 3 को जरूर देख ले और जो लोग लेक्चर 3 या उससे पहले के भी नहीं देखे हैं तो आप प्लीज सारे लेक्चर को कुलम्स लौ पे एक बार देख ले फिर आप इस लेक्चर को स्टार्ट करें तो चलिए बात करते हैं लेक्चर 4 पे इस सेशन में हम लोग अपने कुश्चन के लेवल को थोड़ा उपर रखेंगे यानि जो लोग जही मेंस और डिभांस के कंडिडेट है उन्ही को यह जादा बेटर लगेगा ठीक है? तो आईए स्टार्ट करते हैं सवाल सबसे पहली जो सवाल स्टार्ट करेंगे वो actually जही मेंस के सवाल से स्टार्ट करेंगे देखिए कुलम्स law की basic चीज क्या है पहले उसको समझते हैं कुलम्स law में बोली गई थी कि जो forces of attraction या repulsion होगी जो formula जो govern करती है 1 by 4 पाई आप्सवाट Q1 Q2 by R square ये दो point charges के लिए था कभी भी अलग-अलग state के charges के लिए valid नहीं था तो सवाल यहीं से बनता है starting ही सवाल थोड़ा सा dangerous है जिसमें दोनों charges क्या है point नहीं है तो फिर हम कैसे सवाल को बनाएंगे ठीक है तो आईए वो सवाल देखते हैं क्या है सबोज किजिए कि एक point charge है Q या ऐसा करते हैं पहले एक linear charge ले ले लेते हैं और इसकी charge total Q है और इसकी length L है और इस पर positive charge given है clear और यहां से r distance पर एक point charge Q ली गई है और आप से बोला गया है find the force between two charges एक linear charge है और एक point charge है तो पहली बात क्या इस पर coulombs law directly apply किया जा सकता है बिल्कुल नहीं क्योंकि coulombs law के लिए जरूरी जो बाते हैं वो इसमें नहीं है दोनों charges point नहीं है तो फिर कैसे बनाएं दूसरा कोई rule तो है नहीं तो हम लोग coulombs law को ही apply करेंगे लेकिन थोड़ी अकल लगा के करेंगे coulombs law तो केवल बोलता है भीया मेरे पास 2 point charge हो जो तो हम लगा लेंगे तो मैं इसके लिए एक विवस्ता कर रहा हूँ कैसे सोचो हम लोग कर क्या रहे हैं कि पूरे linear charge में से कुछ छोटा सा charge तोड़ लेते हैं ठीक है एजूम कर लेते हैं छोटा सा charge और छोटी सी charge अगर एजूम करेंगे तो obviously क्या होगी point charge होगी तो इस छोटे से section के बज़े से जो charge हो रही है और इस point charge के बीच तब तो coulombs law लगाई सकते हैं तो वही काम करने जा रहे हैं इस सवाल को बनाने के लिए मैं थोड़ा नीचे डागराम बनाऊँगा ये r distance है ये पूरी l है charge q है l लेक तो यहाँ से इस जगह से मैं x distance पे आ करके एक छोटा सा section में तोड लेता हूँ dx का ठेक है? dx section का और इस dx section पे charge कितनी होगी? द्यान सुनें इस dx section पे charge कितनी होगी? तो सबसे पहले लिखते हैं कि charge on a small section और वो कितनी आएगी जड़ा सोचो छोटी सी charge होगी ना dq और वो होगी कितनी? कैसे निकालेंगे? पूरी l link पर कितनी charge value हुई है? इसको चाहें तो हम linear charge के concept से भी निकाल सकते थे किसी भी link की charge को अगर निकालनी हो तो lambda times of o length अगर आपको पता है अगर मैं charge density वाला video lecture अगर आपने देखा है अगर आपने नहीं देखा है तो charge density वाला वी lecture आप देख लेंगे आई बटन पर क्लिक करके ठीक है? उसमें काफी detail मैंने बताया है तो आप चाहो तो इसको ऐसा भी लिख सकते हो lambda times of dx और lambda को अगर तो तो charge per unit length पूरी charge q है पूरी length l है तो ऐसा भी कर सकते हो तो या directly unity process से कर सकते हो l length पर q charge 1 पर q by l तो dx पर q by l into dx तो छोटी सी charge कितनी हो जागी? obviously बात है q by l into dx चलिए तो ये point charge निकल गया और ये point charge महुझूद है दोनों के बीच की distance हमने क्या ले रखा है? x तो क्या आप column so लगा सकते हैं? तो force लिख लेते हैं छोटी सी force होगी df क्या होती है? k times of q1 q2 by r square q1 कितना है भी? इसका charge क्या है? तो इसका charge तो भी निकाला q by l into dx और इसकी charge कितनी निकाली हमने? q divided by r square r क्या है इन दोनों के बीच? x का square तो आप solve करोगे तो क्या मिल जागा? k q by l q को भी बाहर कर लेते हैं dx by x square ज़राद ध्यां से देखो यह छोटी सी force किसके वज़े से है? इस छोटे से section और इस point charge के वज़े से है मेरे को पूरे section के वज़े से force निकालना है नो इस पे तो हम क्या करेंगे? यहां से लेकर के यहां तक integrate करेंगे तो यहां पे x की value किसके equal होगी? r के और जब यह point यहां चला जाएगा तो x की value तो यहां से major कर रहा है तो यहां से इसकी distance कितनी होगी सोचो तो? r plus l तो integration कहां से कहां होगा? इस end मतलब x की value r से x की value r plus l तक तो total force निकालने के लिए हम क्या करेंगे? integration करते हैं dx by x square का from r to r plus l और 1 by x square का integration आप सब लोगों को आता होगा minus 1 upon x minus 1 upon x तो यह r से r plus l minus को पीछे कर लिजे और 1 upon x यहां बचेगा r से r plus l पहले upper limit लगा लिजे फिर lower limit upper limit r plus l lower limit 1 upon r इसको solve कर जाते हैं इसको solve करते हैं तो minus k q q by l उपर solve करेंगे r minus r minus l divided by r times of r plus l solve करके देखिए r minus r plus l यह नि माइनस को अंडर में introduce करेंगे तो ऐसा कुछ हो जागा यह दोनों cancel हो जागा l से l cancel हो जागा minus 1 और minus 1 plus तो k q q by r into r plus l तो net force क्या हो गई k q q divided by r into r plus l इस तरह से यह answer आपका हो गया तो इस तरह से हमने क्या देखा कि अगर हमारे पास दो point charge नहीं भी है तब भी हम उस सवाल को discuss कर सकते हैं लेकिन उसके लिए क्या करना पड़ेगा हमें point charge का पहले उपाय लगाना पड़ेगा और उस छोटे से point charge के वज़ा से forces निकाल करके सही जगा से सही जगा तक integral कर लेंगे तो अपना पूरा force आ जाएगा ठीक है तो चलिए आप इस question को copy करें और मैं आपको एक दूसरा सवाल लेके आता हूँ जो की वाकई बढ़िया है तो चलिए हम लोग second सवाल पर आते हैं second सवाल क्या है एक charge है Q जो की fixed है ध्यान सुनिएगा एक charge Q जो की fixed है ठीक मतलब इसमें kill ठोग दिया गया है fixed है किसी भी तरीके से और यह किसी surface पे रखा गया है frictionless surface है ठीक है frictionless surface अब क्या किया गया यहाँ पे एक charge Q जो की separation है इसका R से release किया गया just released released from rest clear है Q charge है और उसको हमने क्या किया है just release किया है तो यहाँ पे कोई plus Q charge है surface frictionless है small Q को हमने छोड़ा तो क्या वो रुखेगी की दूर भागेगी obviously दूर भागेगी जैसे दूर भागेगी तो उसका speed क्या होता चला जागा बढ़ता चला जागा speed फिर बात में change होता चला जागा तो सवाल यही है कि जब इसका separation 2R हो जाए या 3R हो जाए या यह जिनरल तरपे में कहूँ जब इसका separation कुछ R1 हो जाए तो बताइए उस charge particle की speed क्या है what is the speed what is the speed of charge q at separation R1 ठीक है जब R1 separation हो जागा तो उसकी speed क्या होगी ठीक है तो पहली चीज इस सवाल को हम दो तरीके से बना सकते हैं एक बहुत ही shortcut तरीका है और एक है जो process से करें तो लंबा तरीका है लेकिन unfortunately अभी के समय में आपको केवल और केवल एक ही method करना पड़ेगा क्योंकि हमें potential energy का knowledge अभी नहीं है अगर हमें potential energy का knowledge होता electric potential energy का तो ये सवाल दो तीन step में बन जाएंगे तो फिलाल हम लोग एक ही method करते हैं और जब हम वहाँ पहुचेंगे तो वहाँ जरूर इस सवाल को लोग discuss करेंगे तो चली आते हैं तो पहली चीज तो ये कि एक general अभी तो फिलाल r पे है कहीं भी ये चलते चलते किसी general x पे जाएगी ठीक है तो इस पर force क्या लगेगी at any x force कितनी होगी पहले ये बताइए तो वो होगी k q1 q2 यानि capital q small q by x square सोचो क्या ये x variable है हाँ small r से लेकर के जैसी आगे बढ़ने लगेगी तो इसकी value लगातार क्या होने लगेगी change होने लगी होते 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 जिस समय r1 separation हो जागा उस समय आप से रफतार पुछ लिया गया तो सोचिए यहाँ पे जो force हो रही है इन दोनों के बीच वो variable है या fixed है variable है यानि force यहाँ x पे डिबेन कर रही है तो acceleration अगर मैं निकालू ठीक है यह force किस पे है इस पे force निकाल ला होगी इस पे clear है इसकी mass मालो m है तो इसकी acceleration निकाले है तो force divided by mass force है k q q divided by x square और m pc रह जाएगा तो सूचो क्या इसकी acceleration भी variable है बिल्कुल तो ये तो motion under variable acceleration का case हो गया यानि equation of kinematics हम नहीं लगा सकते हैं equation of generally बच्चे ए देखते हैं तो उनके दिमाग में आता है कि हम ऐसा करते हैं b equals u plus a t या b square equals u a square plus 2 a s लगा देते हैं यहाँ पर वो applicable ही नहीं है क्योंकि acceleration क्या है variable है तो फिर हम कैसे approach करें तो differential approach करेंगे integration वगरा से आगे निकालने की कुशिश करेंगे यह आपको पता है kinematics में बताया गया आप लोग को तो चलिए इस कोलों बनाते कैसे हैं थोड़ा सा इधर साप कर लेते हैं फिर आगे बनाता हूँ तो चलिए देखते हैं एक वो हमने क्या लिखा है भाई k q q divided by m x square और यह x distance पर डिपेंट कर रही है क्या हम इसे d b by dt लिख सकते हैं होता ही है लेकिन मैं थोड़ा सा एक बात और करना चाहूँगा क्या हमारे पास time में कुछ है हमें तो positions दे करके वहां रफ्तार कुछ ही गई है तो हम इस time को eliminate करने की कोशिश सहरेंगे अपने logic से ज़रा इस logic को देखिए आपको पहले भी बताया गया यह सब चीज clear है dv by dx dx by dt दुनों cancel तो dv by dt पहले की तरह लेकिन ऐसा करने से हमें एक फायदा है dx by dt को हम क्या बोलते है velocity distance का time के उसार से rate क्या होती है velocity तो क्या हम यहां भी लिख सकते हैं और k q q divided by m x square तो अभी भी और x का relation हो गया और हम चाह भी तो यह रहे थे कि किसी हमें velocity चाहिए था किसी r1 position पे तो हमारा भी और x के बीच relation आ गया जरा variable को हमें एक बार separate कर लेते हैं भी वाले को भी के साथ और x वाले को x के साथ बाकी चीजे तो constants है यह तो constant है dx by x square अब dx और dv इससे हमें हटने के लिए का करना बड़ेगा दोनों साइड में integration करना बड़ेगा तो भी dv कर लेते हैं जो constant से उसको बाहर कर लेते हैं अब integration कहां से कहां यह आपको पता है starting की velocity क्या थी 0 क्योंकि rest से start किये थे starting की position x की क्या थी yes यहां से हम x कहीं भी ले रहे न तो starting की x क्या थी r starting की position r बाद की position r1 starting का velocity 0 और बाद का velocity आपसे पूछा गया है b dv यानि x dx तो b की power 1 है ना तो integration करेंगे तो 2 by 2 upper limit और lower limit लगा लेते हैं यहां है k q q by m और 1 by x square का minus 1 by x r से लेकर के r1 बस simple integration है upper limit v square by 2 lower limit तो जिरू ही हो जागा k q q divided by m और minus पीछे है 1 upon r1 minus 1 upon r अब इस minus को इसमें ले जाएए तो v square हो जागा 2 k q q divided by m minus को जड़ ले गया है तो 1 by r minus 1 by r तो इस तरह से अगर आपसे कोई velocity पूछे तो यह answer हो जाएगा तो यह हमने थोड़ा ज़ादा समय लगाया इसमें क्योंकि हमारे पास कोई दूसरा चीज knowledge में नहीं है जितनी knowledge में है चीजें उसी से हमने इसको बनाया है अगर मुझे energy concept पता होता तो यह सवाल बहुत ही असानी से बनाया जा सकता था ठीक है चली इसको भी copy कर लिया जाए फिर आते है next अच्छे सवाल पे ठीक है two charges are suspended as shown दो charges है मैं कुछ लिख लेता हूँ Q charge Q charge दोलों को string से हमने suspend किया है और यह दोलों के बीच की जो separation x है मैंने थोड़ा बरा बनाया है लेकिन x is very very small compared to l कहीं पे लिखा हुआ है x is very very small compared to l तो सवाल कह भी सवाल यह है कि जैसे हम इसे नजदीक से छोड़ेंगे जैसे suppose करो कि यह काफी नजदीक है जैसी छोड़ेंगे तो इनकी velocity होगी इनकी एक velocity होगी तो जब इनकी एक velocity होगी तो जब उनकी velocity a by root x के बराबर हो जाएगी जब उनकी velocity a by root x के बरावर हो जाएगी उस case में आप बताइए कि charge किस rate से leak off करेगी charge का leak off का मतलब charge का क्या rate होगा leak करने का dq by dt आप से पूछा गया है फिर से सवाल समझेए दो charges है suspended है उनके बीच की separation काफी कम है जो की x है compared to l जैसी हम उसको छोड़ेंगे तो क्या होगी वो भागना चालू करेगी तो अगर उनकी velocity कुछ इस तरही किसे given है a by root x के हिसाब से तो आपको बूला गया है कि charge किस rate से leak कर रही है मतलब आपको dq by dt find out करनी है तो चलिए आए देखते हैं हमारा प्लान क्या है dq by dt निकालना तो dq by dt तभी निकलेगी जब हम q निकालेंगे और कुछ बाते इसमें given है कि यह जो x है वो काफी काफी क्या है small है तो चलिए कुछ चीज़े discuss करते है तो सबसे पहली चीज यह कि जब यह equilibrium में था जब यह x positions थी या जिस किसी समय में x positions थी उस समय की कहानी हम देखते है ठीक है तो उस समय की कहानी क्या है सोचिए आपको पता है कि t उपर act करता है और अगर यह theta है तो यह क्या हो जाएगी theta और t का एक component इधर जो की होगा t यह होगा cos theta और यह t sin theta और इसके वज़े से एक force इस साइड में लगेगा जो की electrostatic force होगी एक rubrium में सब को पता है क्या होने वाली है एक rubrium में उपर की force जो की t cos theta किसको balance करेगा mg को और t sin theta किसको balance करेगा electrostatic force को दब जो नों को divide करते थे तो क्या मिलता था याद करें tan theta will be f electrostatic divided by mg यहाँ तक तो ठीक है अब सोचिए क्या ये x काफी छोटा है हाँ तो क्या ये theta भी काफी काफी छोटी होगी बिल्कुल तो आपको पता है कि theta is very small जब theta काफी छोटी है तो आपको पता है कि tan theta को nearly हम sin theta लिख सकते हैं उसको nearly theta भी लिख सकते हैं तो फिलाल हम sin theta क्यों लिख रहे हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ तो जैसी sin theta tan theta के लगबग बराबर हो जाएगी तो मैं sin theta लिखूंगा तो क्या होगा सोचो sin theta यानि x by 2 divided by l तो ये क्या होगा x by 2 divided by l मतलब क्या होगा x by 2 l अगे जगा पर हमने डाला x by 2 l और ये मिला f e by mg और f e की value चाहें तो हम लिख सकते हैं क्या होगी 1 by 4 pi epsilon 0 या k लिख देते हैं k q q q q square divided by r square और r उस समय क्या है obviously x है into mg तो इस तरह से हम देख पा रहे है x q क्या हो जागा तो देखो x q equals हो जागा q square 2 l divided by mg यहां से देखिए x by 2 l k q square x square mg तो x q हो जाएगा 2 l k ठीक है k छुट गया यहां पर 2 l k q square divided by mg देख लिजे कहीं कुछ उट तो नहीं गया सही है सब अब यहां पर मेरा पास q square है और यहां पर x q है मुझे चाहिए d q by dt हमें क्या निकालना है d q by dt तो चली इसको हम क्या करते हैं first मान लेते हैं और इसको हम differentiate करते हैं differentiating first with respect to time तो सबसे पहले तो x q का differentiation किसके respect में x के respect में और वापस x का t के respect में जो constants हैं सबको बाहर कर लेते हैं और q square का differentiation सबसे पहले q के respect में और वापस q का t के respect में सोचिए x q का x के respect में 3 x square 3 x square solve किजिए यहाँ पर 3 x square और dx by dt को हम velocity कह पाएंगे देखिया dx by dt को velocity कह पाएंगे 2 lk by mg d q square by q d q यानि 2 q आजागा इसका differentiation तो 2 q और हमें चाहिए था d q by dt आगया लेकिन जो d q by dt आया उसको हम चाहें के तो और छोटे छोटे format में हम reduce कर सकते हैं ठीक है d q by dt को पहले find out करते हैं तो क्या मिला ज़रा देखिये 3 b mg right 3 b mg ये वाला ले लिया नीचे आते हैं नीचे 4 l k q ठीक देखिये एक बार ध्यान से d q by dt निकालेंगे तो नीचे की quantity इस side में चले जाएगी तो 3 mg b x square 3 mg b x square चुटा हुआ है यहाँ पे और नीचे quantity आ जाएगी 4 l k q 4 l k q चले यह चीज है तो यह तमाम चीज क्या है constant है x variable है तो d q by dt तो हमने निकाल लिया लेकिन एक चीज और देखिए हमारे पास velocity गिवन है ठीक है जब उनकी velocity की approach a by root x हो जाएगी तभी ना आपको पूछा गया है कि d q by dt का क्या rate होगा तो obviously बात है कि हमें उस चीज को use करना है तो मैं b को अगर use कर लूँ तो b को use करूँगा तो क्या होगा a जो कि constant है divided by root x mg already है x square है और नीचे की quantity है 4 l k q इस चीज को अगर मैं और solve करूँ तो नीचे x की power half है x की power 2 है तो 2 में से half ले जाईएगा तो क्या हो जागा obviously बात है 3 by 2 तो यह d q by dt है हम और आगे बरा लेते हैं इसको थोड़ा lengthy है ना खेर कोई बात नहीं euro doop के सवाल थोड़े lengthy होते ही है तो सवाल में क्या है ज़रा देखिए रहां से आप equation first में देखें equation first में अगर आप देखेंगे equation इसको first न बोल के 2 बोल लो क्योंकि already यहाँ पर first माना हुआ है चलो तो 2 में देखते है x q की value हमारे पास यह पता है जो भी है वो सब constant के term में है देखो l q सब कुछ constant है तो हम क्यों ना x को भागा दें वहां से लेकिन x q है यहाँ पर राइट तो एक काम करते हैं क्या हम इसको x q का half लिख सकते हैं बिल्कुल अब x q की जगा पर फूरी quantity को डाल सकते हैं तो जोना डालते हैं देखते हैं क्या आता है और x q की जगा पर डालेंगे तो 2 l q square k divided by mg यह तो हो गया और half half का मतलब क्या होता है root अंडर तो root से क्या-क्या बाहर आगा q और q से q cancel हो जाएगा तो 3 a mg by 4 l k मैं q को हटा दिया और root के अंडर में क्या-क्या रागिया 2 l k by mg देखिए इसको और भी हम चाहे तो solve कर सकते हैं उपर root k नीचे देख सकते हो के root k से root k से कर जाएगा root mg root mg से cancel हो जाएगा तो चाहे तो आप इसको छोटा भी कर सकते हैं देखिए 3 by 4 a root mg उपर हो जाएगी अच्छा नीचे root l हो जाएगा और नीचे root k भी हो जाएगा उपर root 2 बच जाएगा इतनी चीज़े हमने कर ली आप एक पर अच्छा से calculation कर लीजेगा देखिए कोई चीज़े skip तो नहीं हुआ है तो अब इसको solve कर ले तो finally हो जाएगा 3 by 4 a root ended to mg by l k तो ये rate हो गई और k के जगह पर आप डाल सकते हैं ठीक है 1 by 4 pi epsilon not तो ये उपर चला जागा और आप आराम से answer कर सकते हैं तो चली ये सवाल आप कर लीजे बढ़िया सवाल है ठीक है थोरा लेंदी है बट चलेगा इतना आएए अब कुछ नए सवाल करते हैं पहले आप इस चीज़ को copy कर लीजे चली next सवाल करते है next सवाल भी काफी बढ़िया है एक ring है एक string है string और उसको हमने endless बनाया है ring जैसा और उस पे हमने कुछ charge दे दिये है कुछ charge ले लेते है मालो इस पे चार्ज क्यू ही लेते है ठीक और पॉजिटिव चार्ज आई है ठीक है और इसके center पे भी हमने plus q charge लिया या q not कुई दुस्ता charge भी हम चाहे तो ले सकते हैं चलो ज्यादा बेटर है general लेते हैं यहाँ पे q है और यहाँ पे क्या है कोई q not चार्ज है पॉजिटिव चार्ज ही है सोचो क्या होगा इस प्लस q not से क्या चारो बगल forces लगेंगी रीपल्स वाला तो रीपल्स वाली forces लगने के वज़े से क्या यह string tight होगी taught होगी बिल्कुल हो जाएगी तो string जब taught होगी तो उसमें इन दे श्ट्रिंग इन एक्लॉब्रियम ठीक है एक्लॉब्रियम में string में आपको पूरी charges point है नहीं है तो क्या हम coulum slow लगा सकते हैं बिल्कुल नहीं और इसका डेटा एक लिए लेते हैं इसकी radius r है तो coulum slow लगाने के लिए क्या करते हैं हमें point charges चाहिए तो ऐसा करते हैं फिर से वही कहानी पूरे इस ring से एक चोटा सा charge हम तोड़ते हैं और चोटा सा charge को हम point charge बोल लेंगे फिर इसके इसके बीच क्या होगा force लगेगा और फिर उस force को हम handle कर सकते हैं तो आईए देखते हैं माल लिजे कि हमने एकदम छोटा सा charge तोड़ा चोटा charge को तोड़ेंगे और काफी एकदम small gaping पे देंगे तो हमें discuss करने में थोड़ी परेशान ही होगी तो थोड़ा हम बड़ा दिखार जरूर रहे हैं लेकिन है ये काफी छोटी माल लिजे कि काफी छोटी सेक्षन हमने तोड़ा ठीक है और माल लिजे ये पूरी एंगल 2 थीटा है easy करने के लिए और पूरे बीच से मैं एक line draw कर रहा हूं तो इसमें जो tension होगी कुछ इस side होगी इस तरह से और इसमें जो tension होगी just this side होगी ठीक और इस पे जो छोटा सा section है इस छोटी से section पर charge कैसे निकालोगे small section है माल लोगे small section की length L है काफी छोटी है तो dlb हम चाहे तो ले सकते थे तो इस पर charge कैसे निकालोगे तो charge निकालने का फंडा है पूरी लंबाई कितनी है 2 pi r तो आप ऐसा करोगे न 2 pi r link पर कितनी charge है q एक link पर कितनी हो जाएगी q by 2 pi r तो छोटी सी charge L link की है तो उस पर charge कितनी हो जाएगी q l by 2 pi r तो चलो इस पर तो charge हमने निकाल लिया इस पर जो छोटा सा charge निकाला है वो क् DL या अगर L length है तो L अब सोचो इस charge और इस charge के बीच force किदर लगेगी उपर repulsive force उपर लगेगी और यह tension इदर है अगर यह 2 theta है और यह वाला angle अगर theta theta हम लिए है 20 से ठीक है और यह लगभग क्या है 90 तो यह हो जागा 90 degree minus theta क्या हो जागी यह 90 अगर मैं यहां से एक line ऐसे draw करो सोची तो यह line यह पूरा 90 degree है इस पर अगर यह 90 degree minus theta देहां से दिखे यह theta यह 90 degree तो यह 90 degree minus theta तो यह वाली क्या हो जाएगी theta यह वाली क्या हो जाएगी theta तो यह t का कौनसा component t cos theta इस side में भी t का t cos theta तो यह तो एक दूसरे को balance करेंगी और यह वाली force इधर क्या होगी t sin theta और t sin theta दोनों के वज़े से तो finally क्या हो जाएगी यहां पर ज़रा देखिए 2t sin theta clear है इस सवाल को मैं दोबारा समझा रहा हूँ हमने क्या किया एकदम छोटा सा section तोड़ा Q तोड़ रहे हैं उसका भी वज़ा है क्योंकि Coulomb's law हमेशा 2 point charges के बीच लगाते हैं तो एकदम छोटा सेक्षन तोड़ रहे हैं लेकिन उसको छोटा न बना के थोड़ा बरा है इसलिए बना रहे हैं ताकि हमें कुछ चीजों को indicate करने में आसानी हो बस तो हमने क्या किया यहाँ पर छोटा सेक्षन तोड़ा इस छोटे सेक्षन पर सबसे पहले तो charge find out किया कैसे निकाला पूरी Q charge 2 pi r link पे है तो एक पे तो फिर L पर कितनी होगी हमने निकाल लिया फिर वो force का value obviously force जो होगी वो उपर की तरफ होगी ripple से अच्छा tension इस साइड और इस साइड होगी tension का एक component इधर और एक component इधर दोनों same component है cancel कर देंगे center की तरफ tension की दोनों component t sin theta t sin theta तो दोनों मिलके कितने होगी 2t sin theta तो equilibrium में जो नीचे force लग रही होगी ना इस section पे वो उपर के बराबर होगी तो n equilibrium 2t sin theta किसके equal होगी f electrostatic जो लग रही होगी repulsive लग रही होगी लेकिन theta तो काफी छोटी है तो sin theta को लगबग हम क्या लिख सकते है theta और ये electrostatic force होगी कितनी इसको तो आपको पता है निकालना 1 by 4 by epsilon naught q into तो इसको आगे बढ़ाएंगे तो क्या मिलेगा 2t sin theta equals f r f r क्या है इस section और इस section के बीच force of repulsion और होगी कितनी है 1 by 4 by epsilon naught इसकी charge है भाई q l divided by 2 by r q1 q2 q2 कितनी q naught और दोनों के बीच distance capital R का whole square तो ये रहा अब एक बात चितो क्या यहाँ angle काफी छोटी है हाँ ये काफी छोटी length है तो angle भी काफी छोटी है तो angle जब छोटी होती है तो क्या sin theta को हम लोग theta लिखते है पढ़ा है हम लोगने कभी sin theta is theta तो हम angle काफी छोटी है तो sin theta को लगभग हम क्या लिखते है theta इसको solve कर रहते हैं Q Q not L divided by 8 pi square epsilon not R का Q ठेक एक काम और कर सकते हैं ये 2 theta और पूरी लंबाई L और पूरी radius इसकी R है तो आपको पता है ना इस तरह से अगर इसकी पूरी लंबाई L हो ये theta हो तो theta equals L by R लिख सकते हैं तो हम इस 2 theta के जगा पर लिख सकते हैं तो आगे बढ़ते हैं और T times of देखें T times of 2 theta 2 theta के जगा पर L ठीक है यहाँ पर 2 theta है actually तो L by R Q Q not L divided by 8 pi square epsilon not R का Q यहाँ से देखें अब 1 R 1 R 1 से cancel L से L cancel तो T will be Q Q not by 8 pi square epsilon not R square तो इस तरह से यह tension आ जाएगी तो I hope आपका यह concept क्लियर हो गया यह भी question काफी बढ़िया है आईए अब हम लोग एक सवाल देखते हैं जो J E advance में पूछा गया था ठीक है? पहले आप इसको copy करिए तो फिर मैं वो सवाल पहले लिख देता हूँ और फिर मैं आप सवाल डिसकस करूँगा चलिए आईए नेक्स सवाल देखते हैं नेक्स सवाल J E advance type का है ठीक है? सवाल में क्या है? 4 point charges each of plus Q are rigidly fixed at the 4 corners of a square planar so film of side A एक square so film है और इसके corners पे plus Q plus Q plus Q plus Q charges रखे गई है ठीक है? दियान से देखिए the surface tension of the soap film is T surface tension soap film के कितनी है? T the system of charges and planar film are in equilibrium पूरी system equilibrium में है ठीक है? दियान रखिएगा पूरी system क्या है? equilibrium में है मतलब लगा मैं इस वालने side पे बात करूँ तो जितनी force उपर है उतनी force नीचे ठीक है? इस वालने corner में बात करूँ तो जितनी force इस side में है उतनी force इस side में तो कुल मिलागर कि हम side वाला काम करेंगे तो किसी एक side पर जितनी उपर होगी उतनी नीचे और पूरी system equilibrium में है ठीक और फिर उनने बोला है कि A की value कुछ ही stripe की है तो आप N की value बताओ ठीक तो हम किसी एक side को सोचते हैं चलो इस side को सोचते हैं या फिर इस side को सोचते हैं चलो इस पुरे side पर कौन-कौन सी forces लगेगी जरा उस पे आप देखिए प्लस Q के बज़ा से आगे F इस प्लस के बज़ा से आगे F क्लिर है दो forces और साथ में इस पर इस वाले के बज़ा से इस side में कुछ F- और इस वाले के बज़ा से F- तो इस वाले पर net force हमें किस side निकान ली है इस side तो क्या करें यह 45 degree है यह 45 degree है तो यह 45 degree हो जाएगी clear तो F- का इस side में और कौन सा component होगा सुचो तो F- cos 45 degree यहाँ भी वही कहा नहीं है जितनी force इधर corner में लगी ही उतनी force इस side लगी तो F- की कौन सी force F- cos 45 degree सुचो तो इस वाले side पर total force right side में कितनी लगी F plus F- cos 45 degree फिर F- cos 45 degree प्लस है और इस side में total surface tension के वज़े से कितनी force लगेगी आपको पढ़ना है कि surface tension जो होती है force per unit link लेते है अगर एक open surface है तो force की value क्या होगी T times of L clear लेकिन सोचिए क्या यहाँ पे केवल उपर का केवल open surface है कि इस structure के उस side में एक surface है सोची ज़रा कोई भी open structure है से तो इधर भी surface है और इधर भी surface है दो-दो surface है तो इसमें इस वाले surface के वज़े से force लगेगी T times of अगर इसकी side A है तो और उधर जो forces होगी उस वाले surface पर वो भी मिल करके T times of A तो total इसके left में कितनी लगी T A plus T A और right में तो आप देखी रहे हो तो right में हम सबसे पहले ये F निकालेंगे एक side के वज़े से और corner के वज़े से ठीक है क्योंकि वही चीज यहाँ है वही चीज यहाँ है और diagonal कितनी होगी root 2 times of side root 2 का square तो यह उज़ाएगा K Q square by 2 A square clear तो यह हमने force निकाल लिया तो इस पर net force क्या होगी F net force क्या होनी चाहिए 0 होनी चाहिए क्योंकि सबसे side क्या है equilibrium में तो जितनी force इस side लग रही है उतनी force ही था तो इस side में कितनी force लग रही है 2T है और उस side में तो आपको पता ही है मैंने F F dash cos 45 degree F plus F dash cos 45 degree और ऐसा एक बार और होगा यहाँ के लिए देखो यहाँ same same तो इसलिए मैं इसको क्या कर लोगू twice कर लो तो यह दोनों quantity cancel और T times of A will be F F तो आपको पता ही है अभी हमने निकाला है F ठीक है F क्या निकाला है K Q square by A square K Q square by A square plus F dash का value क्या है K Q square by 2A square into cos 45 degree 1 by root 2 क्लियर है अब इसको हम solve करे तो क्या होगा 2 root 2 A square यहां क्या होगा 2 root 2 K Q square plus K Q square अगर मैं यहां पे लेलू तो A Q देख सकते है A Q equals 2 root 2 K ध्यान से देखिए common कितना हो जाएगा sum में से K Q A square तो क्या हैगा 2 root 2 plus 1 by 2 root 2 into T ध्यान से देखिए T इस तरह से A Q से हम A निकाले तो K Q square 2 root 2 plus 1 by 2 root 2 into T की पूरी पावर कितनी 1 upon 3 अगर आप ध्यान से देखें इस format को देखें तो Q square है यहां बिलकुल अच्छा Y T भी है बिलकुल और यह तमाम जो चीज़ है वो किया है Constant है उसका नया नाम कुछ के वे दे लेते हैं उसकी power 1 by 3 होगी तब भी वो क्या होगी एक नई constant ही होगी तो हम उसको क्या कर लेते हैं बाहर कर लेते हैं तो एक नई constant होगी चली तो अंदर में क्या है भही QA square और यहां क्या है T की power कितनी total 1 upon 3 तो इस तरह से हम देख रहे हैं कि A क्या हो रही है sum constant QA square by T 1 upon N तो यहां पर compare करने पर अगर हम इससे compare करें तो N के जगा पर कितना आ रहा है 3 तो यह अपना answer होगा